हेलो दोस्तों, जय माता दी। नवरातन की हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए यहाँ माता का भोग लगा हुआ है। अब इसके बाद पूजा करना है। पूजा करने के बाद हवन होगा। यह देखिए हवन सामग्री है, आप देख सकते हैं। यह आम की लकड़ी है, हवन सामग्री है, देसी घी भी लगेगा या देसी घी की पैकेट है, नारियल सूखा, हवन सामग्री, माचिस, सारी सामग्री मैंने आपको दिखाई है। देखिए यह जौ है, अक्षत है यानी चावल, आटा, सुपारी एक, ये सब हवन में लगता है। यह गुड़ है, तिल है, नौ ग्रह की लकड़ी है, यह सारा सामान लगेगा। मैं बताती जा रही हूँ, आपको दिखाती जा रही हूँ। यह गाय का गोबर का बनता है कंडा, जिसे उपला भी बोलते हैं। यह हवन सामग्री है जो मार्केट में मिलती है। यह देखिए मैंने एक बर्तन में सब रख लिया है। नौ ग्रह की लकड़ी, आम की लकड़ी, देसी घी और सब हवन सामग्री मिला के रख लिया है। नारियल सूखा रख लिया, ये सब हवन में लगेगा। आप देख सकते हैं। थोड़ी सी उड़द है यानी उड़द की दाल, हवन सामग्री। यह भोग प्रसाद है, हवन में लगता है। पूड़ी खीर, पान सुपारी, फूल, अक्षत, गंगा जल या रोली चंदन है। आप देख सकते हैं। मैं बताती हूँ क्या क्या है। शहद है, चंदन है, थोड़ा सा गुड़ है, अबीर है, अबरक बोलते हैं इसे सफ़ेद वाला, और यह रोली है, पीला सिंदूर है, हल्दी है, सूखा चंदन है, अगरबत्ती है, रुई की बत्ती है, माचिस है, कपूर है और धूप बत्ती है। यह सब सामग्री लगेगी हवन में। यह आम का पल्लो है। अब माता रानी की पूजा होगी, भोग लगेगा, उसके बाद हवन होगा और तब आरती होगी। पहले पूजा कर लेनी है, भोग लगा लेना है, तब जाके ऊपर हवन होगा। देखिए ये हवन हो रहा है। हवन करने के बाद ही माता की आरती होती। हवन हो चुका है, अब आरती पूजा हो चुकी है, भोग लग चुका है। अब इसके बाद कन्या खिलाएंगे। कन्या खिलाने के बाद माता का विसर्जन करेंगे। अब माता को गोदी जरूर दीजिएगा। गोदी में चावल, हल्दी, लौंग, इलायची और कुछ पैसे रख के माता को विदा किया जाता है। इसके बाद माता का विसर्जन करेंगे। विसर्जन कैसे करते हैं इस पे भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप ज़रूर देखें। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।